हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज 6.1 का क्वेश्चन नंबर 9 देखते हैं क्या है। A balloon which always remains spherical has a variable radius. एक बैलून है जो स्फेरिकल शेप का है, उसका जो रेडियस है वो वेरिएबल कह रखा है। वेरिएबल मतलब वो चेंज हो रहा है। Find the rate at which its volume is increasing with the radius when the latter is 10 centimetre. हमें अब क्या करना है, वॉल्यूम के अंदर चेंज बताना है कितना होगा जब रेडियस क्या हो, 10 सेंटीमीटर हो, तब हमें वैल्यू फाइंड आउट करनी है वॉल्यूम की। वॉल्यूम की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, इसका मतलब क्या फाइंड आउट करना है, विद रिस्पेक्ट टू रेडियस का है उसने, तो dv by d r find out करना है हमें, ठीक है। तो देखो कैसे करेंगे इस ध्यान से, पहले क्वेश्चन समझना सीख जो, हमें फाइंड आउट क्या करना है, find the rate at which the volume is increasing with the radius. क्या कहा है यहाँ, वॉल्यूम इंक्रीज हो रहा है विद द रेडियस, तो डीवी बाई डी आर। यहां पे टाइम लिख रखा होता तो डीवी बाई डी टी निकालते, अब निकालना है हमें डीवी बाई डी आर, तो वो देखो कैसे निकलेगा। सॉल्यूशन देखेंगे यहां पे। सबसे पहले let r is the radius के रिस्पेक्ट में निकाल रहे हैं तो आर को लिखेंगे r is the radius of balloon. Balloon का रेडियस क्या मान लिया हमने, आर। तो वॉल्यूम का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, volume of balloon V equal to four by three pi r cube. ये हमारा वॉल्यूम का फॉर्मूला हो गया, v equal to four by three pi r cube. अब हमें इसका डेरिवेटिव निकालना है विद रिस्पेक्ट टू रेडियस, तो यहां पे क्या करेंगे, derivative of volume with respect to r. तो v का डेरिवेटिव क्या हो जाएगा, dv by d r, और यहां पे d by d r of four by three pi r cube. तो यहां पे क्या हो गया, dv by d r equal to four by three as it is, r cube का क्या आएगा, थ्री आगे आ गया, पाई आर स्क्वायर हो गया, और आर का क्या हो जाएगा, विद रिस्पेक्ट टू आर करेंगे तो वन हो जाएगा, ठीक है। टाइम के रिस्पेक्ट में कर रहे होते तो d r by d t हो जाता। क्लियर बात। अब देखो थ्री से थ्री कैंसिल, तो डीवी बाई डी आर जो है हमारा वो किसके इक्वल आ गया, फोर पाई आर स्क्वायर के। मतलब जो वॉल्यूम है विद रिस्पेक्ट टू रेडियस वो फोर पाई आर स्क्वायर से क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है। अब उसने क्या कहा है, जब रेडियस टेन सेंटीमीटर हो तो यहां पे क्या लिखेंगे, at r equal to ten centimetre, तो वॉल्यूम पे क्या इफेक्ट होगा तो देख लेते हैं, dv by d r equal to four pi into radius की वैल्यू टेन का स्क्वायर। तो यहां पे क्या आ गया मेरे पास, टेन का स्क्वायर हंड्रेड मल्टीप्लाई फोर पाई, तो डीवी बाई डी आर किसके इक्वल हो गया मेरा, फोर हंड्रेड पाई के। यहां पे पाई की वैल्यू पुट करना चाहो कर भी सकते हो, नहीं तो यहां पे भी छोड़ सकते हो आप। तो हमारा जो वॉल्यूम का वेरिएशन है विद रिस्पेक्ट टू रेडियस वो कितना आ गया, फोर हंड्रेड पाई। ये आ गया मेरा आंसर।
क्लियर हो गया क्वेश्चन, समझ में आ गया? बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन था, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। कोई भी प्रॉब्लम लगे आप मुझसे जरूर पूछ सकते हैं, मैं आपकी हेल्प जरूर करूंगा। वीडियोस के डाउट मैं आपको बता पाऊंगा व्हाट्सएप पे, अदरवाइज और एक्स्ट्रा क्वेश्चंस ना भेजो क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन आ जाते हैं और मैं इतने सारे क्वेश्चंस का तो रिप्लाई पॉसिबल नहीं होता है कि मैं दे पाऊं। तो वीडियो के डाउट मैं आपको जैसे ही टाइम मिलेगा जरूर भेज दूंगा। Thank you students for watching Nexa Classes video.